वेल्कम गूड मॉनिंग और ये इस चेनल देल सब्सक्राइब और प्रेजदे बेल आकर इस वीडियो में लेके आये वे हैं क्लास 7 की भासा मंजरी हिंदी पार्थी फुस्तक और चेप्टर आपका है दो जो कि आप देख रहे हैं गिल्लू पार्ट से आधारित है तो उसका क अनसर करेंगे पार्ट से जो की परिछा के दृष्टिकों से काफी महत्तपर्ण है आईए क्लास को अच्छी तरह से सुरू करते हैं पहले आप अपना कॉपी कलम को खोले और अच्छी तरह से आराम से बैठें बैटकर बच्चों लिखने का परियास करेंगे आप लोग बै देखकर लेखिका को अनायस किस की याद आजाती है और क्यों ये आपका question है आपका कोश्चन है आप लेक किताब खोलें के बठे होंगे तो दिखेए इसका answer दिखेंगे आराम से दिखेए सौनजूही को देखकर लेखिका को किसकी अनायास आती थी, उसको लिखेंगे अच्छी तरह से देखिए, उस नणहें से गिलु की याद आ जाती है क्यों याद आती है उसको भी कारण लिखना है क्योंकि उसने उसी स्वन जूही के पास क्या क्या था उसके प्रान बचाये थे ये आपको लिखना था इस तरह से लिखे अब आते हैं कोस्चन नमर दो पर दो नमर कोस्चन में क्या कह रहा है कि प्रस्टुत पाठ में लेखिका ने कोवों के बारे में जो विचार व्यक्त किये हैं, तो उन्हें लिखिए, तो यह आपका question भी है, आप किताब में भी देख रहें अच्छी तरह से, तो उसे भी लिखेंगे, तो लिखेंगे तभी तो सिखेंगे न, इसलिए आप अच्छी तरह से पहले पढ़िए, मन लग खिकार ने कोवों को क्या बताया है, समाधरित कहा गया है, क्योंकि जो लोग मर जाते हैं, वह कोवे के रूप में अपने प्रिये जनों से मिलने आते हैं, उन्हें खाना खिला कर यह माना जाता है, कि वह अपने प्रिये जनों को खाना क्या करता है, खिलाया गया है, इससे उसको संतुष्टी होती है, यह इस तरह से आप लिख सकते हैं, वीडियो को रोक रोक कर इसे लिखने का परियास करेंगे, क्वेश्चा नमर बच्छो तीन की बात करें, उसमें क्या कारा है, कि बहुत समय बीत जाने के बाद भी, क्या करता है, बहुत समय बीत जाने के बाद भी, लेखिका गिल्लू को क्यों नहीं भूल पाती है, तो उसका कारण को बताना है, उस कारण को आप लिखेंगे, तभी तो आखिर वो भूल नहीं जाती है, क्यों नहीं भूलतें उसका कारण किया था तो उसका आंसर को भी लिखना है ये रहा आपके पास आंसर iran कोपी कलम को आप खोल लिए हैं तो साफ सुत्रा लिख problèmes जैसा मनतर सा नहीं लिखना है साफ सुत्रा लिखना है बहूत समय बित जाने के बाद क्या हुआ था बहुत समय बित जाने के बाद भी लेखिका गिलु को इसलिए नहीं भूल पाती थी क्यों क्या कारण था क्योंकि लेखिका ने गिलु को अपने बच्चे की तरह देख भाल करके पाला था वह गिलु का ख्याल एक मा की तरह ही रखती थी और यही कारण है कि लेखिका गिलु को नहीं भूल पाती थी इस तरह से बच्चों आप आंथर को लिखेंगे क्वेस्चन नमर चार आपके पास आगया है अच्छी तरह से देखते चलिए चार नमर क्या का रहा है लेखिका ने अप लिखें अच्छी तरह से लेखिका ने गिलु की प्रसंसा किन सब्दों में की है यह आपका क्वेस्चन है चार नमर क्वेस्चन में लेखिका ने गिलु की प्रसंसा किन सब्दों में की है तो उसका आंसर भी आपको लिखना है हम धीरे-धीरे आपको लिख रहे हैं, धीरे-धीरे आप लिखने का प्रयास करेंगे, हडवड, हडवड नहीं किजिएगा, नहीं तो हडवड में काम गड़बड हो जाता है, और अक्षर भी आपका खराब हो जाएगा, तो इसका उत्तर लिखेंगे, क्या लिखेंगे? लेखिकाने गिल्लू की परसंसा मनुसिके प्रती प्रेम भाव का वर्नन क्या गया है यानि उसमें प्रेम भाव की वर्नन क्या है यह उनके एक निजी जीवन की असल घटना पर अधारित है यह इसका आंसर को लिखेंगे अच्छी तरह से वीडियो को रोक कर इसे लिखने का बच्चों प्रियास करेंगे क्वेश्चन नमर पांच आपके पास आगया फाइब नमर क्वेश्चन को देखेंगे क्या question का रहा है, ध्यान से इसको देखिए, अच्छी तरह से धीरे-धीरे से लिख रहे हैं, क्या आपको दिक्कत नहीं हो, तो अच्छी तरह से लिखने का प्रियास करेंगे question नमर पांच का रहा, लेखिका ने गिल्लू के जीवन में पर्थम बसंत के आने का वर्णन किन सब्दों में किया है, यह आपका question है, तो आप किताबें भी देख रहे हैं, तो यह आप answer इसको भी लिखना है न, तो answer कैसे लिखेंगे, तो उसको जानिए, बहुत ही आपको बता रहे हैं, आपको कैसे लिखा जाता है, तो answer को लिखेंगे, लेखिका ने गिल्लू के जीवन में पर्थम बसंत के आने का वर्णन इस तरह किया, जब तिल चमेली की गंद, लेखिका के कमरे में होले होले से आने लगी, और बाहर की गिलहरियं क्या करने लगी, खिड़की की जाली के पास आकर चिक-चिक कहते हैं, चिक-चिक करके ना जाने क्या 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 कहने लगी, यह देखकर लेखिका को लगा कि गिलहरी को पिंजरे से मुक्त करना आवस्यक है, यह इसका answer को लिखेंगे, Q6 की बात करें, तो सोन जुही की लता के नीचे गिलू को समाधी क्यों दी गई थी, यह आपका Q7 है, यह है, लिखें जल्दी से, इसके बाद भी Q7 हम करेंगे, जो extra Q7 हम कहाने से लिए हुए है, उसको next part में update करेंगे, यह आपके पार्ट से Q7 को हम बता रहे हैं, तो next part भ Q7 की लता के नीचे गिलू को समाधी क्यों दी गई? तो answer भच्चे उसका लिखिये, सोन जुही को लता के नीचे गिलू को समाधी इसलिए दी गई, क्यों कि गिलू को सोन जुही की लता सबसे अधिक प्रियती और अकसरवा वहाँ छुप जाती थी, यही आपको लिखेंग तो यह आपके बहुत ही छोटे-छोटे संटेंस में आपको बता हैं, बहुत सरल धंक से बता हैं कि आपको कोई दिकत नहीं होनी चाहिए, वीडियो अगर आपके लिए अच्छा रहा तो लाइक अबस करेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं तो सब्सक्राइब किज और पिछले वीडियो को जाके प्लेलिस में देखिए, धन्यवाद